हेलो फ्रेंट्स वेल्कम एट निम्बफ लेर्निंग पाउड बाइंजिनियर से गेड़ मी आज हम लोग जो डिस्कुस करने वाले हैं जो हमारा जेए का पीपर हुआ था डिप्लोमा लेबल पे उसमें स्टेंट आप मेटेरियल की बात करेंगे कि ये स्टेंट आप मेटेरिय क्षण को मिला है जो कि अलग अलग सब्जेक्ट वाइज आपको प्रैक्टिस करने के लिए बहुत सारे कूशन मिलेंगे तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पर सब्सक्रण जो हमें देखने को मिला था यह था फ्रस्ट कोश्चन ध्यान देंगे जो हमारे पेपर में कुश्चन आया था एक पॉइंट इंदर टू डाइमेंशनल स्ट्रीज सिगमा एक्स दिया है सिगमा वाई दिया है वाट इदर रीडियोफ अप मोहर सरकल ड्राउन विद दैसकेल अप दिशेकर स्केल दिया गया है औ और इस केस में आपको क्या पूछा जा रहा है रीडियोफ पूछा जा रहा है डाटा में आपको थोड़ा का चेंजेज है यहां 10 है यहां 40 है यहां आपको 40 दिया है यह 100 है लेकिन ओवराल रीडियोफ निकालना है और रीडियोफ इस टेंडर फर्मूला हमें पता है तो इ एक तरह पहले पूल सकते हैं कि यह हमारा एमेंगे अगले कोश्यों की तरफ चलेंगे लोग नेक्स्ट कुस्टन जो हमारा है यह हमारा एक एक्जाम में जो कुश्चन आया वह 161 है जिसमें 50 mm डामीटर है रिक्वार्ट व्यार्ट व्यार्ट ट्रांस्मीटर टर्क वान सफ आपको यहां दिया गया है कि मैक्सिमम सियर का वैलू तो वो टॉर्क का वैलू पूछ राया है यह दी डामीटर दिया गया है तो आप यहां पर हम लोग एजिली इस कुश्चन को चाहें तो सॉल कर सकते हैं और ध्यान दिना कि यहां यूनिट का अंतर है ये किलो न्यूटन मीटर ये केजी सेंटे मीटर है तो सारा यूनिट का कंवसर्प्ट है आलरीड़ी टॉइबर वैलू टॉप्ड करेंगे यह वैलू ऑप्शन यह आपका आएगा तो हम बूल तरह एक तरह है हमारे एंशिक् सब्सक्राइब करें तो बेंडिंग मोमेंट पॉइंट और अप्लिकेशन आफ लोट्स आपसे बूला जा रहा है कि बताएं बेंडिंग मोमेंट इस पॉइंट पर कितना आएगा इसी केस में यदि मैं अपने कि बात करूं तो एंटी के बुक में यह कोश्चन आपको एक एबी आपको लेंथ दिया गया है एल पी आपका लेफ्ट राइट है एक डिस्टेंस है जिरो पॉइंट फ्रील सामदा ए मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट पुछा गया है सिमिलर कॉंसेप्ट है जो हमारे एंटी के बुक से है यहां सॉल करेंगे तो आपका भी आएगा और आप बोल सकते हैं कि यह एंटी को बुक आप बनाये होंगे तो कहीं ना कहीं यह आपको कुश्चन एजली आप सॉल कर सकते थे तो एक तरफ एवी हमारा यह मैच है अगले कोश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे तो नेक्स्ट कोश्चन हमारा होगा जो पेपर में आया 182 कोश्चन एक फिन फिलिंडर है जिसका डामीटर है लेंथ है इंटरनल प्रेफर है आपसे सरकमफरेंट्रेस पुछा जा रहा है जिसको हूप स्ट्रेस बोलते हैं कि स्टेंडर रिजल्ट है बराबर डिसकोस किया जाता है क्लासिस में अल्रेडी हुप स्ट्रेस का एक सिंपल का फर्मूला है जो कि आपको आपके एंसी क्यों बुक में भी आया हुआ है यह जो आपका इस्टेंडर रिजल्ट है इस पीडिवाई टूटी होना चाहिए और फंसीज करेक्ट सरकमफरेंट्रेस पीडिवाई टूटी और लॉंग चुडनल एस्टेंडर रिजल्ट है जो कि आप बोल सकते हैं एक तरह से यह यह मैच है अगले कोश्चन की तरह बढ़ेंगे हम लोग तो अगला कोश्चन आपके पूछा गया है कि एक कॉलम है जिसका लेंथ है फिक्स्ट है बोथ दोनों इंड पे तो अगले कोश्चन पर आते हैं तो अगला कोश्चन कुछ है आपको दे रहा है कि स्टेट और प्योर सीरी प्रोड्यूज भाई आपका प्योर सीर कैफे प्योडियूज होगा तो प्योर सीर के कंडिशन्स आपके क्या है ध्यान दें आप्से अलग-अलग कंडिशन दिया जा रहा है कि एक्वल कंपरेसन इंटू डरेक्षन अफ राइट एंगल ईक्व Л टेमफन इन तू डरेक्फन इट राइट 35 डिग्री पे आता है इस concept को already हमने ऐसे detail में पढ़ रखें हैं इसमें आपका यदि pure torsion का case होगा तो pure shear आफकता है या एक case में equal और opposite reaction आएंगे तो आप बोल सकते हैं कि वहाँ भी आपको pure shear का condition दीखेगा जो कि एज़िटीज हमने pure shear के सारे conditions को यहां class में discuss किये हैं कैसा आपका couple होना चाहिए इस case में क्या normal stresses होंगे और कितने इंगल पे उनका पहलू आएगा दिफिट 45 डिग्री और 135 डिग्री तो यह भी बोल सकते हैं कि डारेक्ली एक तरफ हमारा क्या है यह मैच है कि लिए तो इस तरह पे हमने देखा कि जितने भी ज्यादा तर कोशन दिखे यहां पे या तो हमारे नोट से डारेक्ली बताए गए गए हैं या हम हमारा जो बुक है मेकेनिकल इंजिनेरिंग का जो बुक है जिसमें 5000 अब्यक्तिव कोशन है जो कि टॉपिक वाइज भी है और कहीं न कहीं चैप्टर वाई तो हैं ही साथ के साथ टॉपिक वाइज भी कोशन दिए गए हैं तो यदि इस बुक को आप एक बार बना लेते हैं तो मेरा मानना है कि अब जितने जेई एई पेपर जो भी आप इंट्रेंस पेपर दे रहे हैं अलग-अलग कमपटिटिव एकजाम का कहीं न कहीं वो काफी हैल्फुल होगा क्योंकि जो भी कोशन आ रहे हैं लगबग इसी कॉंसेप्ट के आफपाफ ही बाते हो रही हैं और इस बुक को जरूर बना हैं चलिए थैंक यो थैंक यो वेरी मच्छ